Everyone welcome and welcome back to our channel Glorious Shilpi. So guys काफ़ी लोगों का ऐसा बोलना है कि काफ़ी टाइम हो गया और आपने वीडियोस वगैरह नहीं डाले हैं, नहीं अपलोड कर रहे हैं। इनफैक्ट मेरे जो मोहल्ले में ही काफ़ी लोग हैं, उन्होंने मतलब और काफ़ी बच्चे हैं जो कि मेरे वीडियोस देखते हैं, मेरे सब्सक्राइबर हैं वो। तो उन्होंने बोला कि मतलब कुछ मुझे भाभी बोलते हैं, कुछ मामी, कुछ चाची। सो, उन, उन्होंने बोला कि क्यों आप वीडियोस नहीं डाल रही हैं, क्या हुआ? तो मुझे लगा कि शायद अगर उन्हें भी ऐसा लग रहा है कि उन्हें ऐसा लग रहा है मैं वीडियोस नहीं डाल रही हूँ, कुछ प्रॉब्लम है, तो मेरे जो अदर सब्सक्राइबर है जो मेरे को व्हाट्सअप पे नहीं है मेरे और मेरे you know शहर के मेरे मोहल्ले के नहीं हैं, वो भी परेशान होंगे कि मैं वीडियोस क्यों नहीं अपलोड कर रही हूँ, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूवर्स हैं। तो जब मैंने इस चैनल को you know YouTube channel को चलाने का सोच ही लिया है, तो मुझे लगता है कि मुझे आपके साथ, अगर मैं आपके साथ अच्छी चीज़ें शेयर करती हूँ, खुशी की चीज़ें शेयर कर सक करती हूँ और मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, तो मैं दुख वाली चीज़ें भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ। क्योंकि यूट्यूब का तो यही है कि अगर आपने यूट्यूब चैनल को चलाने का सोच लिया है तो बस जैसे कि होता है ना कि एक पेट होता है आपका, कि वो आप किसी भी परिस्थिति में हो उसे आपको भरना होता है, आपको भूख लगती है, आपको खाना होता है, कोई रहे या ना रहे वो चीज़ आप नहीं बंद कर सकते। सो यूट्यूब भी बिल्कुल वैसा ही है, आप अपने दुख अपने सुख दोनों को ही इसमें अपने व्यूवर्स सब्सक्राइबर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। डिपेंड ये करता है कि वो आपको सपोर्ट करते हैं या नहीं करते, बट मेरा ये मानना है कि अगर मेरे पास चार छः आठ दस सब्सक्राइबर या फिर हज़ार सब्सक्राइबर भी हैं तो मैं उनके लिए भी ये वीडियोस डालूँ, बनाऊँ। तो आज का जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा दुख भरा वीडियो है और चाहूँगी कि आप सब सपोर्ट करें। और अगर मैं लॉन्ग टाइम तक कोई वीडियोस नहीं डालती तो इसका मतलब ये है कि मैं कुछ हो सकता है परेशानी में हूँ या फिर मुझे टाइम नहीं मिल रहा है या फिर वो समय नहीं है वीडियो डालने का सही समय, बिकॉज़ बहुत सारे यूट्यूबर्स ऐसे होंगे जो अपने यूट्यूब चैनल को चलाते हुए उनके ऊपर एक इतनी बड़ी विपदा पड़ जाती होगी, उनके घर में कोई एक्सपायर हो जाता होगा, तो वो कैसे मैनेज करते हैं मुझे ये नहीं पता। बट मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं वीडियोस क्यों नहीं डाल पाती और मुझे हिम्मत ही नहीं हो रही थी गाइस, बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हो रही थी बट जब कई लोगों ने मेरे से पूछा कि क्या हुआ है, वीडियोस क्यों नहीं डाल रही हैं, आप डालिए, वेट कर रहे हैं, मैंने सोचा आज बताती हूँ। तो गाइस मेरी आ, मतलब एक ही बुआ जी हैं, सॉरी मेरी एक ही बुआ जी हैं और मतलब एक ही बुआ जी थी और अभी थर्टीन दिसंबर में वो एक्सपायर हो गई। सो, उनका जो बीपी है वो बीपी की प्रॉब्लम उनको चल रही थी तो बीपी बहुत ज़्यादा हाई लो हो जा रहा था उनका, एक बार हाई हो जा रहा था, लो हो जा रहा था, उनको शुगर की भी प्रॉब्लम थी। तो हाई जैसे ही उनका बीपी एकदम से ना हाई हुआ तो वो उन्होंने उन्हें मतलब ऐसे ब्रेन में क्लॉट हो गया और फिर उन्हें थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम हो रही थी चीज़ों को, तो वो इधर उधर नो भाग रही थी कि मुझे परेशानी हो रही है। तो सडनली उनको मतलब उनके दो बच्चे हैं, एक लड़का एक लड़की है, तो अभी बहुत बड़े नहीं हैं दोनों, छोटे ही हैं, मैरिड भी नहीं हैं। और मेरी जो बुआ जी हैं वो आ, सरकारी टीचर हैं, जूनियर में टीचर हैं। तो गाइस मैं बता रही थी कि वो जो है काफ़ी परेशान महसूस कर रही थी, तो उन, उनको तुरंत ही जो है हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। और एडमिट करने के ही उनको दो तीन दिन एडमिट किया गया है और फिर डॉक्टर ने बोला कि उनका जो है ब्रेन में क्लॉट हो गया है और उनको you know एक बीपी हाई होने की वजह से एक एक साइड का पार्ट उनका ख़राब भी हो गया था उस, उसी के चलते। बट जो क्लॉट हो गया था ना वो रुक नहीं रहा था, ब्लड जा ही रहा था हेड से, तो उसमें उनका जो है ना ब्रेन हेमरेज भी हो गया। बट मैं यहाँ आपको बताऊँ कि डॉक्टर्स, मैं ये नहीं कहती हूँ कि सब डॉक्टर्स ऐसे होते हैं, बट पता नहीं क्यों ऐसा होता है, जिस हॉस्पिटल में आपको परेशानी होती है, आप जिस हॉस्पिटल में फटाक से आते हो वहीं ऐसा क्यों हो जाता है पता नहीं। बट उस हॉस्पिटल में क्या हुआ कि बुआ जी को पहले नॉर्मल रूम में रखा गया तो तब तक तो ठीक था, और फिर उसके बाद उन्हें ना लग्जरी रूम में रख दिया गया, फिर भी मिलने मिलने दिया जा रहा था, तो भी तब तक भी कुछ ठीक था, बुआ जो है सेंस में थी। बट फिर अचानक से रात में बोला गया कि नहीं नहीं उनका बीपी लो हो जा रहा, लो हो जा रहा, उन्हें आईसीयू में एडमिट कर दिया गया। जब भी उन्हें आईसीयू में एडमिट किया गया, मुझे लगता है कि शायद वो तभी एक्सपायर हो चुकी थी बट अब आईसीयू में तो हर कोई जा नहीं सकता। तो आईसीयू में वो एक्सपायर हो चुकी थी I think और उन्हें फिर भी शिफ्ट किया गया था, ऐसा लगता है बट फिर, लेकिन अभी आईसीयू में है तो आप क्या ही कर सकते हो, वो बस बाहर जो भी मेडिसिन बोले या जो भी चीज़ बोले आप उसे लाते रहो, देते रहो, अंदर आपको जाने की परमिशन नहीं होती। बट हमारे जान पहचान में मतलब मेरी सिस्टर की चाची सास है और ससुर है, वो भी डॉक्टर है, लखनऊ में बहुत काफ़ी अच्छे डॉक्टर हैं। जो चाची सास हैं वो गायनोलॉजिस्ट हैं और जो ससुर जी हैं वो आई स्पेशलिस्ट हैं। तो उन्होंने बोला, मुझे आईसीयू में जाना है, मुझे आईसीयू में जाने की परमिशन दीजिए। बट उन्होंने बोला कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। और फिर बोला कि अगर ब्रेन हैमरेज हुआ है तो आप मुझे इसकी रिपोर्ट दीजिए, उसकी रिपोर्ट दीजिए। बट डॉक्टर देने में असमर्थ थे, क्योंकि शायद अब मुझे पता नहीं वो सही थे या गलत थे। तो जब वो आईसीयू में गए, चाची सास वगैरह तो चेक किया तो उनकी आईज ओपन किया तो आईज कोई मूवमेंट नहीं था। तो तभी उन्होंने बोला कि ये तो नहीं है अब। तो डॉक्टर ने फट से बोला कि हाँ आ, हाँ मैं अभी बताने ही वाला था। बट फ़िलहाल उन्होंने बोला कि शायद वो इसलिए नहीं सेंस कर रही हैं क्योंकि उनका ब्रेन काम करना बंद कर दिया। तो ब्रेन का ऑपरेशन होगा तो भी सही हो जाएँगी। तो कोई रिस्क ना लेते हुए मेरे भाई ने यानी मेरे बुआ के बेटे ने बोला कि मैं इन्हें दूसरे हॉस्पिटल लेकर जाऊंगा। बट दूसरे हॉस्पिटल पहुंचते पहुंचते उसे लगा, जब वहाँ हॉस्पिटल पहुंच गए तो डॉक्टर ने बोला कि ये नहीं है तो घर ले आए। और इस इस दौरान अगर मैं वीडियोस बनाऊं तो आपको लगता है कि इतनी हिम्मत होगी मुझ में कि मैं ऐसा कुछ कर पाऊँ, मैं ऐसी कोई भी वीडियोस डाल पाऊँ? नहीं थी। अभी जब वो एडमिट थी तब भी कोई हिम्मत नहीं हो रही थी वीडियोस बनाने की। और अभी थर्टीन दिसंबर को बुआ एक्सपायर हुई हैं, अभी बुआ की तेरहवीं भी नहीं हुई है। बट मुझे लगा कि शायद सभी लोगों को काफ़ी इंतज़ार होगा और मुझे उनके साथ अपने दुख भी शेयर करने चाहिए। सुख अगर शेयर करती हूँ तो हर, अगर आपका ध्यान रखती हूँ तो आपको भी ध्यान रखना पड़ेगा, ध्यान रखना चाहिए। सो गाइस घर का माहौल अभी आप सोच सकते हैं, घर का आदमी मुखिया होता है लेकिन एक लेडीज़ ना वो परिवार को पूरा करती है। तो मेरी बुआ जी जो है बहुत ज़्यादा हिम्मती थी और बहुत, मैं बोल सकती हूँ बहुत किस्मत वाली थी कि उन्हें इतना अच्छा परिवार मिला और एक अच्छे समय में उनकी एक टीचर की नौकरी लग गई तो एक बहुत अच्छे पद पे थी वो।
और बस ये एक रह गया कि उन्होंने वो अपने बच्चों की अभी शादी नहीं कर पाए। अगर कुछ समय और भगवान दे देते तो शायद उनकी बच्चों की शादी देख लेती, शादी कर लेती तो शायद अभी वो जगह तो कोई भर नहीं सकता, लेकिन घर में सभी लोगों का प्रयास है, सभी लोगों का प्रयत्न है कि बच, बच्चों का ख्याल रखे, फूफा जी का ख्याल रखे, जो कि हो रहा है, बट वो जगह तो कोई नहीं भर सकता। बच्चे भी भले बड़े हो गए लेकिन बिल्कुल नादान है, बिल्कुल नासमझ हैं। सो गाइस मुझे लगता है वीडियो बहुत लंबा ना हो, बट बातें ऐसी होती हैं कि नहीं समझ में आता कि मैं क्या गलत बोल रही हूँ, क्या सही बोल रही हूँ। अगर मैं कुछ भी गलत बोल रही हूँ तो उसके लिए भी मुझे माफ़ी दीजिएगा। मैं आपको दिखाती हूँ मेरी बुआ जी के साथ मेरी फ़ोटो और मेरी बुआ जी कितनी ज़्यादा you know strong थी, उसके साथ ही साथ कितनी ज़्यादा सुंदर भी थी। मैं उसका वीडियो सॉरी मैं उसका फ़ोटो भी यहाँ पर बुआ जी के और मेरे साथ की फ़ोटो है वो भी मैं यहाँ पर आपको लगाती हूँ, आप ताकि आप भी देखें मेरी बुआ जी कौन थी, क्योंकि ये बहुत जल्दी मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया और मुझे मौका नहीं मिला कि मैं उनके साथ कोई वीडियो शूट करती। तो बस गाइज यही है कि बुरे समय में ना सब कुछ बुरा हो जाता है, हॉस्पिटल भी अच्छा नहीं मिलता और फिर माहौल ऐसा हो जाता है, समझ में नहीं आता। कभी-कभी हमारे लिए तो जो डॉक्टर्स होते हैं ना वो भगवान होते हैं, हम इंसानों से ही वो डॉक्टर बनते हैं, पर हम इंसानों को ही वो लूटने बैठ जाते हैं। मुझे ये समझ नहीं आता, मैं हर डॉक्टर की बात नहीं कर रही हूँ, पर कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें, जिनके अंदर शायद you know ममता ख़त्म हो जाती है, अपने जो है जो पेशेंट होते हैं उनके थ्रू उनके लिए जो है प्यार ख़त्म हो जाता है। वो बस एक उन्हें you know एक मरीज की तरह देखते हैं और एक बस ऐसे ही देखते हैं, उन्हें नहीं लगता कि उनकी भी जान है, उनका भी परिवार है। तो बस यही कहना चाहूँगी कि चाहे वो एक कैसा भी डॉक्टर हो, अच्छा डॉक्टर हो, झोला छाप डॉक्टर हो, बस वो ये सोच के इलाज करे कि मैं इसे बचा पाऊँ, और अगर नहीं बचा पाऊँ तो उसके परिवार का क्या होगा, ये ना सोचे कि मैं उससे कितना कमा पाऊँ। बस यही बोलना था। ये वीडियोस तो बस सिंपल मैंने ऐसे ही बनाया है, क्योंकि अगर मैं आज बुआ के लिए एक वीडियो नहीं बनाती तो शायद मुझे हमेशा गिल्ट रहता। मैं स्किप भी कर सकती थी ये सारी चीज़ें और नए नए वीडियोस डाल देती।
अमेज़ोन हॉल डाल देती, ये डाल देती, वो डाल देती, ये सब चीज़ें भूल जाती, पर शायद मुझसे होता नहीं फिर। मुझे लगा कि पहले मैं ये बात कर लूँ, फिर मैं आगे कुछ वीडियोस वगैरह डाल पाऊँगी, क्योंकि मेरी हिम्मत नहीं है। सो, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ी देर के लिए, एक सेकंड के लिए ही उनके लिए प्रार्थना करें कि वो जहाँ भी जन्म ले, खुशियाँ ही मिले, सुख शांति मिले और उन्हें अच्छी, अच्छे जी अच्छा जीवन मिले जहाँ भी रहे। बस गाइस मुझे इतनी ही बातें आपके साथ शेयर करनी थी और बस बुआ की इस इस समय की कंडीशन की वजह से, बुआ जी के ना रहने की वजह से ये वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, तो मुझे उसके लिए क्षमा करें और कोशिश करूँगी कि मैं जल्दी से जल्दी वीडियोस वगैरह बनाऊँ, थोड़ा इस चीज़ से उभर जाऊँ बस, और पुराने जो वीडियोस वगैरह मेरे पास पड़े हैं वो एडिट करके मैं ज़रूर डालूँगी ताकि आपको मैं ज़्यादा वेट ना कराऊँ। तो मिलते हैं आगे। आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।